हलो अब्रिवन वल्कम बैक तो यॉर ओन चैनल साइन्टिया आई होब तोड़ी प्रिप्रेशन अच्छे चाल रही है कॉंपिटिटिव इग्जाम दी अज आपा जो चैप्टर फिनिश कित्ते काली मोशन उसनों उस दें एमसी क्यों करांगे ठीक है जी आई होब तुसे चैप्टर कंप्लीट कार चुक्यों पीटटली ओविएसली इंपोर्टन चैप्टर है वान टू टू कोशन बन जन दे ता अपनी त्यारी करियों प्रॉपर वेदे नाल और पहला कोशन खुद सोल्व करियों फिर उननादे अंसर्स चेक करियों मै मैंनो जरूर दसियों तोड़े किनने अंसर्स करेक्ट हुन दे हैं कमेंट सेक्षन दे भी जसना है स्टार्ट कर दियां फिस्ट एमसी क्यू फिस्ट एमसी क्यू पाथ लेंथ ट्रेवल्ट पाय बोडी इन गिवन ताइम इंटर्वल इस नौन एस की क्या जन्दा जदो एक एक्ट्वल पाथ कवर किता जंदा किसे वी बोडी दवारा उसनों की क्या जंदा इस न्दा इसक्रोशन द राइट अंसर की हो गया आपने कोल ऑप्शन ए बिलकुल करेक्ट हो गया नेक्स अपपर गल करांगे सेक्ट एमसी क्यू दी आपने क्या तो एक्ट्व इमसी की डिया बोडी दैक्ट्वल तक्कर आपने क्या एट रही थ जल पासफ 너 पर मेंडृ कल करता इस किसे यू नही क्योड स्थे nas liquid बैक्ट्वा जर्चले मेंल जा क्योडिशक पैक्ट्राइश डिटक्राइंभ थेक्ट्री और देक्वाया जस ता विलोस्टी की उन्दी अपने कुल डिस्प्लेस्मेंट बाई टाइम देखो फो एदे विचना जादा तर या फॉर्मूल ले आंगे यह तो अनू इक अद्धा हम एमसी क्यों अजारी या तो मतलब स्ट्सक्रा पॉर्मूला जांगे ठीकत पता होने चाहीं यह थे गें ऑप्षणीं च्मस्टेंट हो गया डिस्ट्प्लेसंट बाई खाएम नेग्सट गरान ज़र्क्रांगे जो उन्दीव तब natoon The physical quantity that has both magnitude and direction is known as Can they O physical quantity जीते को magnitude भी होवे direction Magnitude मतलब value उसनों की कवांगे vector quantity, scalar quantity दोनों कह सकदे या neither उसनों अपपा कहने है vector quantity जी में force exhalation की में F नू इस तरीकी ना donate ये vector quantity दा की हो गया sign हो गया arrow लगाना ता एस दा राइट अंस की आ जुगा option A clear scalar दे विच सिरफ दे सिरफ की हुन दे magnitude हुन दे next काल करांगे 4th m सी क्यों दे exhalation is the rate at which dash changes हुन exhalation दा की formula दे change in velocity with respect to time ता एस question दा राइट अंस की आ गया option A क्लियो नेक्स्ट गल करांगे अपा देखो formula है भी जो मैं class प्रोपर वेदे विच करा जो किया नेक्स्ट अपा गल करांगे 5th m सी क्यों दे इन डिस्टेंस टाइम ग्राफ दस्ट्रीट होरीजेंटल लाइन रीप्रेजेंट वाट काइंड ओफ मोशन मैं कल करवाया सी इस त्रीकिनल जो स्ट्रीट लाइन आंदिये ठीक है एक इस चीज नू की कर रहे है रीप्रेजेंट कर रहे है ए दस यह एक्वोल डिस्टेंस इस टेंस पर टाइम दा ग्राफ है एक्वोल डिस्टेंस कवर किता गया इन इक्वोल इंटर्वल ओफ टाइम क्लिया इक्वोल इंटर्वल ऑफ टाइम देविच इक्वोल डिस्टेंस कवर किता गया ताहीं अपने क्वोल स्ट्रेट लाइन बन दिया है ताह इस ग्राफ नू की क्या जांद है यूनिफोर्म मोशन इस कुशन दर आइट अन से किया गया ओप्शन ए आ गया ठीक है जी नेक्स्ट रिगल करांगे फिफ्ट हैम सी क्यों दिया नहीं सीक्स्त दिया टाह कि अ मोशन तो की सम्झन जो अपना चेप्टर ना नीम है कई बार इनने डिरेक्ट कुश्यन आघन देहा ता motion की हुंद है, change in position, change in speed, change in direction, change in time ता की हुंद है अपने को change in position, option A करेक्टो जी में जी में position किसे भी object दवारा change हुन दी है with respect to time, ता उसनों अपने की क्या दिन है, motion clear ता right hand से क्योंगे option A next आप अगल करांगे next question दी which of the following is true about motion along a straight line क्यांदे जदों हुने करवाय है motion अगर straight line दे वीच हो रहे है तो तुसी उस तो की समाज़े हो, uniform motion, non-uniform motion either uniform or non-uniform it can be multiple direction, no ओ हमेशा की होगा uniform motion uniform motion दा मतलब ही same है जीज दे वीच equal distance cover हो रहे है equal interval of time दे वीच clear? next question देखो what kind of motion is observed when an object moving circular path at constant speed speed same रहे है कुम गिस्ट रहने एक circular path दे वीच ता option है accelerated motion, uniform motion, non-uniform motion circular motion देखो circular पढ़के टिक नहीं लगा दे नी ठीक है जी same time ते same जगर distance equal है radius equal है ता करके तक ही आगया अपने कौल क्योंकि थी speed equal चाल रहे है इसलिए इनो uniform motion के आगया next question देखो last question दे भी आगया अपने which of the following situation is true and possible कैंदे केटी situation ने दे भी चो सही है if a velocity of the body is zero then acceleration can be non-zero अगर कैंदे velocity zero है ता acceleration non-zero होगी कि यह सही है second है a body moving at constant velocity can have acceleration कैंदे अगर velocity constant है ता कैंदे मतलब constant velocity नल चाल रहे है ता ओधी कैंदे acceleration होगी मतलब पुछ रहे है कि ओधी acceleration किया होगी next question की कह रहे है हूँ the magnitude of distance and displacement are equal in circular path देखो ए है कि होगे गरत हो गया क्योंकि displacement shortest distance हो देते circular path दे विच displacement की हो ज़न दी अपने को zero हो ज़न दी है क्योंकि shortest distance नहीं हुंदा and जेडी body move at a constant velocity can have acceleration अगर अप अग एस दी गाल करिये कि कोई भी अगर body है वो constant velocity नल move करे तो the acceleration अभी possible है देखो ए जो situation है अभी की अपने को पोसिबल है and उपर वाली ता अप फर्स्ट कोर्शन दे विच ही solve किती सी गी ता उपर वाली भी correct होगी बट अगर आप अगल करिये तो देखो ए दोनों correct हो रहे हैं अगर विलोस्टी जीरो है ते एक्सलेशन दे नोन जीरो ए में दोनों फर्स्ट कोर्शन दे विच आप अगल किती सीगी आँ देखो नहीं सोरी साइक्टिंच है आँ देखो इट इस पोसिबल तो हैव अनोन जीरो वैल्यो उफ एक्सलेशन दे विलोस्टी जीरो ठीक है जी ता एदे दो बंदे है ता इस कोशन दो छोड़ दो अगर एद दन दे कोशन आज़न ता माक्स मिल ज़न दे ठीक है जी आई होप तो आनू आच दी क्लास वदिया लगी होगी लाइक करियों शेयर करियों कमेंच दस्यों मैंनो तो डिकिने कोशन्स क्रेक्ट होया और टेलिग्राम ग्रुप नो भी ज्वाइन कर लियों थेंक्यू सो मज़ फीडबेक दे दया करो मैंनो नालना तो दाट मैंनो भी मोटिवेशन यह मिल दी रहा करे कि मैं डेली वीडियों बना हुआ अचली टाइम आज कल अपपते सारी पीजी हुनिया तो अकॉर्डिंग मैं भी फिर काम कर वा रही हैं थेंक्यू सो मज